कंगारू के किक कितनी powerful है आप सभी जानते ही हो लेगिन क्या आपको मालूम है female कंगारू के पाउच के अंदर क्या है आप सभी को लगता होगा कि ये छोटे से बच्चे को hold करने के लिए एक simple साथ थेला होगा कंगारू का पाउच बेहत complicated है कंगारू के बच्चे जनम लेते हैं तो इनका size केवल jelly beans जितना होता है ऐसा इसलिए क्योंकि जनम से पहले अपनी मा के गर्म में केवल 33 दिन ही बिताते हैं ये वैसा ही है जैसे इंसानी बच्चा दो महीने के बाद जनम ले ले अपने underdeveloped नाजुक बच्चे को बचाने के लिए कंगारू के पास ये दूसरे गर्म के तोरपर पाउच है जिसके अंदर 4 निपल है और इन सभी में अलग-अलग परकार का milk आता है ये मिल्क बच्चे को बैक्टीरिया से बचाते है और सभी परकार के important nutrition प्रोवाइड करता है और ये मा का पाउच अंदर से गरम भी होता है ताकि नन्नी जान को ग्रो होने के लिए suitable environment मिल सके कंगारो के पास एक पाउच होता है फिर भी एक समय पर तीन बच्चों को पाच सकता है पहला बच्चा पाउच में रहता है दूसरा पोकेट से भार निकलने के बाद काफी मैनों तक 4 निपल का जादर nutrition वाल अदूद पिकर पलता है तड़ बच्चा का आए मा की गर में